हेलो एवरीवन, आज हम EVS पढ़ेंगे और EVS में आज जैसे कि देखिए आपके कितने लेसन्स अभी बाकी है फॉर कंप्लीटिंग कोर्स। आपके अभी हमने लेसन नंबर थर्टीन तक कंप्लीट कर लिया। अब हमारे पास सिर्फ थ्री लेसन्स बाकी है, फोर्टीन, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन। ठीक है, इस इन तीन लेसन्स में से आ, अब हम सिर्फ एक ही लेसन करेंगे और दो लेसन्स आपके ओमिटेड हैं। मैं यहाँ पे इंडेक्स पेज में आपको क्रॉस लगवा रही हूँ। देखिए लेसन नंबर फोर्टीन हमें नहीं करना, लेसन नंबर सिक्सटीन भी हमें नहीं करना। जो दो लेसन्स पे क्रॉस लगाए हैं अपनी बुक में आप भी क्रॉस लगा लीजिए। हम अब सिर्फ फिफ्टीन नंबर वाला लेसन करेंगे और इसके साथ हमारा EVS का कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम फिफ्टीन नंबर वाले लेसन को करना स्टार्ट करते हैं। चलिए lesson number fifteen, how we travel. Travel करना मतलब क्या होता है? ट्रैवल करना मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाने जाने के लिए आप कैसे कैसे जाते हो, किस किस व्हीकल का यूज़ करते हो और किसके थ्रू जाते हो। रोड के थ्रू जाते हो, ठीक है, उसके बाद वाटर के थ्रू जाते हो, या फिर रोड मतलब वही लैंड, ठीक है, या फिर एयर के थ्रू जाते हो। तो ये तीन बेसिक हमारे ट्रैवल करने के लिए मीन्स है, हमें उसके बारे में पढ़ना है। आप लोगों ने सीनियर केजी में मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट वाला EVS में पढ़ा था, है ना। लैंड ट्रांसपोर्ट पढ़े थे, वाटर ट्रांसपोर्ट भी पढ़ा था, उसके बाद आपने एयर ट्रांसपोर्ट भी पढ़ा था। ठीक है, हो सकता है दो साल पुरानी चीज़ याद नहीं हो, बट ठीक है, अभी अब हम करना स्टार्ट करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा क्या बोला है लेसन में। क्लास वर्क लिख देती हूँ, zero nine zero three twenty one. Next is Tuesday, today is Tuesday, तो मैंने ट्यूसडे भी लिख दिया। अब हमें क्लासेस थोड़ा जल्दी जल्दी ख़त्म करना होगा because आपके एग्जाम्स आने वाले हैं। ठीक है, रिवीजन भी स्टार्ट करना है। चलिए अब हम करना स्टार्ट करते हैं। How we travel, किस तरह से आप ट्रैवल करते हो, एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हो, ठीक है, उसके बारे में बताया। गेट सेट गो देखें, rearrange the capital letters to make words. Capital letters को आपको सही वर्ड बनाने के लिए रीअरेंज करना है। Write them on the blanks, और उन्हें किस पे लिखना है, ये जो ब्लैंक दिया है ना इसके ऊपर लिखना है। चलिए, Mihir goes to office by R A C. Mihir office जाता है, कैसे जाता है? कार से जाता है, तो हम लिख देंगे यहाँ पर C A R, car. Okay, next, Priya is going to Mumbai by, कैसे जा रही हैं? A R T I N. इसको जब आप अनस्क्रैम्बल करेंगे तो आपका जो सही वर्ड बनेगा वो क्या बनेगा? ट्रेन। ट्रेन सही वर्ड बनेगा, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ T R A I N, train. Next, Irfan enjoyed the T O A B R I ride. Irfan ने बोट राइड, देखिए इससे वर्ड बनेगा बोट राइड। बोट राइड को बहुत एंजॉय किया, उसे बोट पर घूमने में बड़ा मजा आया। ठीक है, तो टी ओ ए बी से सही वर्ड क्या बन रहा है? Meaningful word boat, B O A T, boat. Okay, next number four, grandma went to London by and. Grandma London गई हैं। लंदन हमारे इंडिया में नहीं है, दूसरे देश में गई हैं। तो दूसरे देश में अगर आपको जाना होता है तो आप लैंड ट्रांसपोर्ट के थ्रू नहीं जा सकते, ठीक है, आप एयर ट्रांसपोर्ट के थ्रू जाएंगे। ठीक है, तो ग्रैंडमा लंदन गई है, कैसे गई है? एरोप्लेन से गई है। एरोप्लेन देखिए, एरो हवाई जहाज, एरोप्लेन जमीन पे चलता है क्या? नो। एरोप्लेन वाटर पे चलता है क्या? No. Aeroplane flies in air. Aeroplane जो है वो हवा में चलता है, ठीक है, इसलिए इसे एयर ट्रांसपोर्ट कहा गया है। मैं यहाँ लिख देती हूँ aeroplane, A E R O P L A N E, aeroplane. चलिए अब हम इसे रीड करना स्टार्ट कर रहे हैं। Long ago people had to walk to go wherever they wanted. Later they rode on animals. Much later they invented the wheel and moved around in animal carts. Then came the steam engine, trains and cars. It made traveling easier. Next, sorry, today there are different means of transport. These means of transport take people and goods from one place to another quickly and comfortably. फिर से रीड करेंगे। लॉन्ग अगो, लॉन्ग अगो मतलब बहुत समय पहले की बात हो रही है, जिस समय पर गाड़ियां भी नहीं थी, लोग कैसे एक जग, एक जगह से दूसरी जगह पर जाते थे उसके बारे में बता रहे हैं। चलिए, बहुत समय पुरानी बात है। People had to walk to go wherever they wanted. लोगों को जहाँ भी जाना पड़ता था वो कैसे जाते थे? पैदल पैदल चल के जाते थे। फिर वो कितना भी दूर हो, थोड़ा थोड़ा बीच में ब्रेक ले लेके पैदल पैदल चल के जाते थे। Later they rode on animals. फिर धीरे उसके कुछ समय के बाद क्या होने लगा, फिर उन्हें एक जगह से दूसरी जगह जाना जाना होता था, तो वो एनिमल के ऊपर बैठ के और फिर वहां तक उस जगह तक जाते थे। अब आप बोलेंगे कौन से एनिमल्स, जैसे हॉर्स हुआ, ओके, बुलक हुई, ठीक है, इस तरह के एनिमल्स जो एक जगह से दूसरी जगह सेफली आपको पहुँचा सके। फिर धीरे एलिफेंट हुआ, ठीक है। Next, much later they invented the wheel and moved around in animal carts. कुछ समय के बाद और थोड़े समय के बाद देखा जाए तो और थोड़े समय के बाद उन्होंने क्या किया, इस तरह के व्हील को इन्वेंट किया। इन्वेंट करना मतलब इस तरह के व्हील की खोज की, पहिए की खोज की, लकड़ी के बने हुए, ठीक है। और उसे एनिमल के साथ बांधा और फिर वो मज़े से उस कार्ट के ऊपर बैठ के एक जगह से दूसरी जगह पर जाने लगे। दे के then came the steam engine, trains and car. उसके बाद जब कार्ट्स आई, उसके बाद फिर बहुत समय के बाद में ट्रेन, कार और इंजन का आविष्कार हुआ। ओके, स्टीम इंजन मतलब भाप से चलने वाले इंजन का आविष्कार हुआ। इट मेड ट्रैवलिंग ईजियर. इससे क्या होता था, एक जगह से दूसरी जगह अगर आपको कहीं जाना है तो वो बहुत आसान हो गया था। नहीं तो इस पे क्या होता था, देखिए आपको बैठने को भी ढंग से नहीं मिलेगा, है ना, और समय भी बहुत सारा लग जाएगा जगह दूसरी जगह पर जाने के लिए। पर जैसे ही ट्रेन्स, कार्स और इंजन की खोज हुई, उसके बाद से लोग एक जगह से दूसरी जगह पर आसानी से जा पाते थे। Okay, next, today there are different means of transport. आज देखा जाए तो बहुत अलग तर, अलग अलग तरह के मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, मतलब यातायात के साधन जिसे हिंदी में बोला जाता है, ठीक है। एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए आज आपके पास बहुत सारे साधन हैं। चलिए, These means of transport take people and goods from one place to another quickly and comfortably. ये सभी जो साधन हैं ये लोगों को और सामान को एक जगह से दूसरी जगह पर बहुत जल्दी पहुंचा देते हैं और बहुत आरामदायक स्थिति में पहुंचाते हैं। आप बिल्कुल आराम से उसमें बैठ के आराम से अच्छे से कंफर्टेबल होके जा सकते हैं, ठीक है। देखिए आपको नीचे पिक्चर्स दिए हैं, एरोप्लेन, ट्रेन, कार्ट। ये कार्ट सबसे पहले कार्ट के थ्रू जाने लगे, इसके पहले एनिमल के ऊपर बैठ के जाते थे, उसके पहले तो बेचारे पैदल जाते थे, ठीक है। नेक्स्ट है बोट, इस तरह की बताई है, बसेस आ गई हैं, काफ़ी कुछ चीज़ें आजकल आ गई हैं जिससे आप आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर सकते हैं, ठीक है। देखिए बेसिकली हमारे पास जो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, यातायात के जो साधन हैं वो तीन हैं। One is land transport, number two is water transport and number three is air transport. Okay, land के थ्रू जाइए, मतलब लैंड के थ्रू जाइए मतलब ऐसा नहीं बोल रहे हैं कि लैंड पे बैठ के जाइए, नो, वो व्हीकल्स जो लैंड पर चलती है, ज़मीन पर चलती है, उनमें बैठ के जाइए, या फिर वो व्हीकल्स वो चीज़ जो पानी पर चलती है उस पर बैठकर जा सकते हैं, या फिर वो वो मीन्स जो हवा में चलता है उस पर बैठकर आप, उसमें बैठकर आप जा सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम रीड करेंगे लैंड ट्रांसपोर्ट। लैंड ट्रांसपोर्ट के बारे में देखिए, लैंड मतलब होता है जमीन। चलिए, some means of transport move on land. To travel within a city, people use buses, cars, motorbikes, bicycles, auto rickshaws and cycle rickshaws. In some cities, there are tongas, local trains and metro trains. Trucks are used to take goods from one place to another. To go to far off places such as another city, people use long distance buses and trains. In villages, people use bicycles, motorbikes and bullock carts. फिर से रीड करेंगे, लैंड ट्रांसपोर्ट के बारे में बताया है। Some means of transport move on land. कुछ मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट मतलब कुछ साधन, यातायात के जो साधन हैं वो ज़मीन पर चलते हैं। किस पर चलते हैं? लैंड पर चलते हैं। मूव करना मतलब चलना। To travel within a city, people use buses, cars, motorbikes, bicycles, auto rickshaws and cycle rickshaws. अगर आपको एक ही शहर में ही, अगर आपको आपके शहर में ही घूमना है, फॉर एग्जाम्पल आपको आपके इंदौर शहर में ही घूमना है, तो आप किसका यूज़ करेंगे? या तो आप बस से घूम पाएंगे, या फिर आप कार से घूम सकते हैं, या मोटर बाइक से, या बाइसिकल से, या ऑटो रिक्शा से, या फिर साइकिल रिक्शा से। ठीक है। In some cities there are tongas, local trains and metro trains. कुछ सिटीज ऐसी हैं जहाँ पर टोंगास भी चलते हैं अभी भी। ठीक है। नेक्स्ट, लोकल ट्रेन्स भी चलती हैं या मेट्रो ट्रेन्स भी चलती हैं। नॉर्मल ट्रेन और मेट्रो ट्रेन में ये अंतर होता है कि मेट्रो ट्रेन जो होती है ना वो बहुत तेज़ चलती है और आपको एक घंटे के सफ़र को बिल्कुल टेन फिफ्टीन मिनट्स में और ट्वेंटी मिनट्स में आपको उस जगह पर पहुंचा देती है। ये बड़ी सिटीज़ में चलती हैं, ठीक है, मेट्रो सिटीज़ जो होती हैं उसमें चलती हैं, ये अभी हमारे यहाँ पर नहीं है। ठीक है। Next, trucks are use to take goods from one place to another. एक जगह से दूसरी जगह पर अगर आपको सामान को लेके जाना है तो किसका यूज़ किया जाता है? ट्रक का यूज़ किया जाता है। ट्रक तो आपने देखा ही होगा ना, ट्रक यहाँ पे पिक्चर हमें नहीं दे के रखा है, आपने ट्रक तो देखे ही होंगे जिसमें पीछे बहुत ऐसे खाली सी जगह होती है, उसमें बहुत सारे सामान को लोड करके लेके जाया जाता है। To go to far off places such as another city, people use long distance buses and trains.
अगर आप किसी और शहर में जाना चाहते हैं या ऐसी जगह पर जो हमारे शहर से बहुत दूर है तो ऐसे केस में लोग किसका यूज़ करेंगे? बसेस और ट्रेन्स का यूज़ करेंगे। लंबे सफ़र के लिए बस का यूज़ करेंगे और ट्रेन का यूज़ करेंगे। उस समय पे कोई कार से नहीं जाता, मोटरसाइकिल से भी नहीं जाता, बाइसिकल से भी नहीं जाता, रिक्शा से भी नहीं जाता। ओके, नेक्स्ट, इन विलेजेस, गाँव में देखा जाए तो people use bicycles, motor bikes and bullock carts. गाँव में देखें तो लोग किसका यूज़ करते हैं? बाइसिकल का यूज़ करते हैं, मतलब जिसे साइकिल बोला जाता है, मोटर बाइक का यूज़ करते हैं और बुलक कार्ट्स का भी यूज़ करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम ट्रांसपोर्टेशन देख लेते हैं। वाटर ट्रांसपोर्ट, नेक्स्ट है वाटर ट्रांसपोर्ट। वाटर ट्रांसपोर्ट में वो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट आएँगे जो पानी में चलते हैं। Some means of transport sail on water, पानी के ऊपर चलते हैं। Some people travel from one country to another by ship. Goods are also sent from one country to another by ship. A boat is used to travel short distances on water. It can carry only a few people. फिर से देखते हैं। Water transport. Some means of transport sail on water. कुछ मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट ऐसे हैं, कुछ यातायात के साधन ऐसे हैं जो पानी के ऊपर चलते हैं। ठीक है, तैर, तैरना, सेल करना। ठीक है, next, some people travel from one country to another by ship. कुछ लोग जो है एक कंट्री मतलब देश, हम कौन सी कंट्री में रहते हैं? हम इंडिया में रहते हैं, भारत देश में रहते हैं। ठीक है, तो अगर हमें किसी और देश में जाना है तो कुछ लोग किसी और देश में जाने के लिए, कुछ और, किसी और कंट्री में जाने के लिए शिप का यूज करते हैं। Goods are also sent from one country to another by ship. एक, एक देश से दूसरे देश में अगर सामान भेजना है तो वो भी शिप के थ्रू भेजा जाता है। ठीक है, जहाज के थ्रू भेजा जाता है। देखिए इतने बड़े-बड़े जहाज होते हैं। A boat is used to travel short distances on water. पानी पर अगर आप बोट से जा रहे हैं तो बोट से आप सिर्फ और सिर्फ कम दूरी, कम अंतर, कम दूरी पर जो जगह है वहीं पर जा सकते हैं। आप बोलेंगे दूसरी कंट्री में हम बोट से जा रहे हैं तो वो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि बोट इतना दूर तक चलती ही नहीं है। बोट जो है, नाव जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, वो तो बहुत कम अंतर तक जाने के लिए होती है। ठीक है, वो जो शिप्स होते हैं वो इतने बड़े-बड़े होती है, होते हैं। देखिए पिक्चर में दिया है। It can carry only a few people. Boat में, नाव में सिर्फ और सिर्फ कुछ लोग ही बैठकर जा सकते हैं, फाइव टू सिक्स मेंबर्स और मैक्स टू मैक्स टेन मेंबर्स, वो भी ज़्यादा ही हो गए टेन, ठीक है, उससे भी कम ही होते हैं। तो बोट कम डिस्टेंस पर यूज़ किया जाता है। ओके, पिक्चर्स आप देख लीजिए, इसमें समझाने जैसा कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट मैं पेज टर्न कर रही हूँ।
Next is air transport. Air transport देख लेते हैं। Some means of transport fly in the air and aeroplane is a very fast means of transport. T R A N S trans P O R T port, transport, इसे ऐसे पढ़िए, ठीक है। न्यू वर्ड्स में हम सारा समझा देंगे। People use it to go from one city or country to another. Aeroplanes are also used to send letters and goods. A helicopter, H E L I, heli, C O P, cop, helicop, T E R, ter, helicopter can carry a few people. It is used to carry food and medicine to people in times of need. It is also used by the army. फिर से रीड करेंगे। Air transport. Some means of transport fly in the air. कुछ मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, कुछ यातायात के जो साधन हैं वो हवा में चलते हैं, ठीक है। फ्लाई इन द एयर, देखिए इस तरह से, और पीछे भी दिया था पिक्चर, इस तरह से ये एरोप्लेन का पिक्चर है। Next, an aeroplane is a very fast means of transport. Aeroplane जो है वो सबसे तेजी से चलने वाला मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, सबसे तेजी से चलने वाला, मतलब ऑलमोस्ट ट्वेल्व आवर्स की जर्नी को वन आवर या फोर्टी फाइव मिनट्स में ही वहाँ पर आप पहुँच सकते हैं एरोप्लेन में अगर बैठ के जाएंगे तो। People use it to go from one city और कंट्री टू अनदर। लोग इसका यूज कब करते हैं? ऐसा नहीं आप बोलेंगे हम हमारे शहर में ही एरोप्लेन से घूम रहे हैं ना, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि वो खुद होता भी कितना बड़ा है, एरोप्लेन कितना बड़ा होता है ना, तो आप आपके शहर में ही थोड़ी ना घूम सकते हैं एरोप्लेन से, हर जगह पर नहीं जा सकते। अगर आपको एरोप्लेन से जाना है तो आप किसी और सिटी में जाना चाहते हैं जहाँ पर एयरपोर्ट हो, तो उस सिटी में आप एरोप्लेन से जा सकते हैं, या फिर किसी और देश में भी एरोप्लेन से जाते हैं लोग। Aeroplanes are also use to send letters and goods. Letter और गुड्स मतलब सामान, लेटर मतलब चिट्ठियाँ, तो कुछ लेटर्स भेजना हो या कुछ सामान भेजना हो तो ऐसे केसेस में भी एरोप्लेन्स का यूज़ कर, किया जाता है। किसी और देश में कुछ भेजना चाहते हैं, ठीक है, तो इस तरह से एरोप्लेन का यूज़ करेंगे। A helicopter can carry a few people. Helicopter में सिर्फ कुछ ही लोग बैठ सकते हैं, ज़्यादा लोग नहीं बैठ सकते हैं। It is use to carry food and medicine to people in times of need. वो जगह जहाँ पर ज़रूरत है, तो ज़रूरत के समय पर हेलीकॉप्टर का यूज़ किया जाता है। किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं हेलीकॉप्टर का? फूड को और दवाइयों को लेके जाने के लिए। कब? जब वो जगह जहाँ पर बहुत ज़रूरत है खाने की, दवाइयों की, कुछ डिज़ास्टर हो गया है, जहाँ पे कुछ नुकसान हुआ है, ठीक है, उस तरह से। It is also used by the army. Army में भी इसका यूज़ किया जाता है।
चलिए नेक्स्ट लास्ट है animals as means of transport. Animals को बताया है as in means of transport, ये शुरू में ही देखा था हमने। Animals are also used as means of transport. Camels are used in deserts, elephants are used in forest, mules are used in hilly regions. ठीक है, फिर से रीड करते हैं। Animals are also used as means of transport. Animals को भी एज एन यातायात का साधन बोला गया। Camels are used in desert, रेगिस्तान में किसका यूज करते हैं? कैमल का यूज करते हैं। कैमल पे बहुत सारा सामान लोड कर दिया जाता है और फिर वो रेगिस्तान में एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम करेगा। Elephants are used in forest, जंगलों में एलिफेंट का यूज किया जाता है। और mules are used in hilly region, hilly region में म्यूल्स का यूज किया जाता है। ठीक है, तो हमने आज लेसन ये वाला कंप्लीट कर लिया। आपके लिए एक होमवर्क है, नेक्स्ट क्लास में हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। देखिए होमवर्क लिख दे रही हूँ, read two times. Next class हमारे लिए कोर्स की लास्ट क्लास होगी, उसके बाद रिवीजन क्लासेस जब भी शुरू होंगी तो स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो चलिए आप इतना वर्क कंप्लीट करके रखिए। आज की क्लास हम यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you so much.